Hello student, welcome to Coherent English Classes. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद ज़ियाउल्लाह कमर। आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Coherent English Classes और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के ट्वेल्थ की किताब Rainbow Part-II के chapter number 5 ideas that have helped the mankind का पैराग्राफ नंबर 11 से लेकर पैराग्राफ नंबर 13 तक का line by line translation, explanation तथा वर्ड मीनिंग। तो बने रहिए इस वीडियो के अंदर। आइए स्टार्ट करते हैं। Paragraph number 11, the taming of the domestic animal, घरेलू जानवर का पालतू बनाना। टेमिंग का मतलब होता है पालतू बनाना, पालना पोसना। डोमेस्टिक एनिमल वो, अ, जानवर जो कि घर में पाला पोसा जा सकता है, जैसे गाय हुआ, भेड़ हुआ, बकरी हुआ, है ना। तो वो जानवर जो कि घर में प-, घरेलू जानवर जो कि पाला पोसा जा सकता है घर के अंदर। Specially the cow and the sheep, विशेष रूप से गाय और भेड़, must have made life much pleasanter and more secure. अवश्य ही मानव जाति के जो मानव जो है उनके जीवन को बहुत सुखदाई और अधिक सुरक्षित बना दिया होगा। Some anthropologist have an attractive theory that, कुछ मानव वैज्ञानिक यानी वो वैज्ञानिक जो मानव जाति के बारे में खोजबीन करता है उसे एंथ्रोपोलॉजिस्ट कहते हैं, ठीक है। तो कुछ मानव वैज्ञानिक के पास एक मन भावन, अट्रैक्टिव का मतलब क्या है, जो मन को भाने लगे। तो अट्रैक्टिव थ्योरी है, अट्रैक्टिव सिद्धांत है कि the utility of domestic animal was not foreseen, यानी कि घरेलू जानवर का जो उपयोग है वो पूर्व निर्धारित नहीं था। ऐसा नहीं था कि पहले से ही लोग जो है घरेलू जानवर को पालना पोसना स्टार्ट कर दिए। But that people attempted to tame, लेकिन लोग ने उन जानवर को पालने का जो प्रयास किया हुआ कब, देखिए आगे पढ़ेंगे तो बत-, पता चलेगा आपको। Whatever animal their religion taught them to worship, जो भी जानवर को उसके धर्म ने पूजा करने के लिए, यानी उसकी जो पूजा करने के लिए जिस धर्म के, यानी जो कोई भी धर्म जो, अ, जिसने जो है सो पूजा करने के लिए, अ, जिस जानवर के बारे में बताया होगा उस जानवर को उस लोगों ने पालना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। The tribe that worship lion and crocodile died out, वो जनजातियां जिसने शेरों को और मगरमच्छ की पूजा करनी शुरू कर दी वो मर गए, क्योंकि उसको जो है जानवर, ऐसा जानवर था जो कि इंसान को खा सकता था, इसकी वजह से वो सारी की सारी जाति मर गई। While those whom the cow and sheep was the sacred animal prospered, जबकि वो जनजातियां जिसके लिए गाय और भेड़ एक पवित्र, स्केयर्ड का मतलब क्या होता है, सीक्रेट, सीक्रेट का मतलब क्या होता है, पवित्र। तो उन लोगों के लिए जो गाय जो, या जो भेड़ थी, पवित्र जानवर थी जिसकी पूजा वो करते थे, वो संपन्न हो गए, प्रोस्परस मतलब संपन्न हो गए। आई लाइक दिस थ्योरी, मुझे ये सिद्धांत अच्छा लगता है, and in entire absence of evidence, और वो भी ये सिद्धांत इसका कोई एविडेंस नहीं है, कोई मतलब इसका कोई, अ, साक्ष्य या प्रमाण नहीं है। फॉर और और अगेंस्ट इट, यानी इसके पक्ष में और इसके विपक्ष में कोई भी सबूत नहीं है।
ना ही इसके पक्ष में कोई सबूत है, ना इसके विपक्ष में कोई सबूत है, फिर भी मुझे ये जो थ्योरी है मुझे अच्छी लगती है। Feel at liberty to play with it, मैं मतलब लेखक कहते हैं कि मैं इस, इसे रखने में यानी इस विचार पर विश्वास करने में स्वतंत्रता महसूस करता हूँ, क्योंकि ना इसके पक्ष में कोई सबूत है ना इसके विपक्ष में कोई सबूत है। समझ में आ गया? आगे चलते हैं। Paragraph number 12, even more important than the domestication of animal was the invention of agriculture, यानी जानवरों को पालतू बनाने से भी अधिक महत्वपूर्ण अगर कोई काम था वो क्या था? कृषि का आविष्कार था, यानी कि खेती बाड़ी का आविष्कार था। विच हाउएवर, जो यद्यपि introduced blood thirsty practice into religion, जो कि खूनी प्रथा को धर्म के अंदर लेकर चलाया, यानी कि जो कृषि का इजाद हुआ इससे क्या हुआ, खूनी प्रथा जो है स्टार्ट हो गया। इसके साथ साथ कैसे आगे चलेंगे तो बताएँगे आपको। That lasted for many century, जो कई सदियों तक चलता रहा, मतलब कि जैसे ही कृषि का आविष्कार हुआ उसके बाद जो है इसके अंदर खूनी प्रथा भी आ गई। कैसे? फर्टिलिटी रीट्स, अच्छे फसल के लिए किए जाने वाली जो पूजा होती है उसको कहते हैं। रिट्स का मतलब पूजा, प्रार्थना, रीति रिवाज इसको कहते हैं। तो फर्टिलिटी मतलब जो खेत की जो उपज बढ़ाने की जो, अ, रीति रिवाज है, tend to involve human sacrifice and cannibalism, मानव के बलि तथा नरभक्षण के, अ, का रूप ले लिया। मतलब कि अच्छे फसल के लिए नवजात शिशु का, छोटे बच्चे का जो बलिदान दिया जाने लगा। Moloch would not help the corn to grow. Moloch, Moloch कौन है? ये देखिए, एक भगवान हुआ करता था, अ, मिस्र के अंदर। इसको जो है वहाँ के जो निवासी होते थे वो हर साल जो गरीब का बच्चा, अमीर का बच्चा को तो नहीं दे सकते बलि ना, तो गरीब का जो बच्चा होता था उस बच्चे को इसके सामने बलि दिया जाता था, यानी उसके, उसको जो है सो उसका गर्दन काटा जाता था। क्यों? क्योंकि अच्छी फसल हो। तो मलूक यानी एक भगवान जो बच्चों की बलि लेता था, फसल को तब तक उपजने में मदद नहीं करेगा unless he was allowed to feast on the blood of children, यानी जब तक उस मलूक भगवान को बच्चों के खून का प्रसाद नहीं चढ़ाया जाए। मतलब ऐसी मानता थी मिस्र के अंदर कि बच-, ये मलूक जो है, जो कि कृषि का देवता है, अगर उसे बच्चे का बलि नहीं चढ़ाया जाए तो उसमें जो है फसल अच्छी नहीं होगी। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि ये कृषि की जो प्रथा चली तो अच्छी थी, बहुत ही महत्वपूर्ण थी इतिहास के हिसाब से, लेकिन इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि जो है इसके अंदर जो है बलि प्रथा जो है सो आ गई, और जिसने जो है इसमें और भी जो है, आ, परेशानी पैदा कर दी। A similar opinion was adopted by the evangelicals of Manchester in the early day of industrialism.
उद्योगवाद के शुरुआती दिनों में मैनचेस्टर के जो एवेंजेलिकल्स यानी ईसाई धर्म का जो एक पंथ है द्वारा इसी तरह की ख्याल को अपनाया गया था। क्या था ख्याल? When they kept six year old children, यानी कि छः साल के बच्चे को working twelve to fourteen hours a day, जब वो यानी कि जो एवेंजेलिकल्स लोग थे वे छः वर्षीय बच्चे को दिन में बारह से चौदह घंटे काम करवाते थे। In condition that cause most of them to die, इन हालत के कारण, यानी कोई भी छः साल का, छः से सात साल का बच्चा हो या चौदह साल का बच्चा हो और उसको जो है सो बारह से चौदह घंटा काम कराया जाए तो उसके कारण क्या होता है, अधिकतर को मरना पड़ा, यानी कि अधिकतर मर गए। It has now been discovered that, ये अब पता चल गया है कि ग्रेन विल ग्रो, अनाज उपजेगा, and cotton goods can be manufactures, और जो है कपास के जो सामान है उसका निर्माण किया जा सकता है, without being watered by the blood of infants, शिशुओं के खून की दरिया बहाए बिना, यानी कि शिशुओं की मतलब छोटे बच्चों की बलि दिए बिना भी जो है कपास उग सकता है और जो है खेतीबाड़ी में जो फसल उग सकती है। In the case of grain the discovery took thousands of year, खेतीबाड़ी का आविष्कार करने में हजारों साल लग गए। In case of cotton good hardly a century, पर सूत के जो सामान है उसे बनाने में, उसकी खोज में मुश्किल से एक सदी यानी कि सौ साल लगे। तो so perhaps there is some evidence of progress in the world, तो शायद दुनिया में प्रगति के कुछ प्रमाण हैं, शायद दुनिया के लोग जो है उसकी सोच बदलेगी और जल्दी से जो है वो प्रगति कर पाएँगे। ठीक है, ये प्रोनाउंसिएशन आपका। आगे चलते हैं, पैराग्राफ नंबर थर्टीन, ये अंतिम पैराग्राफ है। The last of the great prehistoric invention was the art of writing, यानी पूर्व ऐतिहासिक, यानी इतिहास से पहले। इतिहास कब आया? जब आदमी लिखना पढ़ना जाना, तो लिखने पढ़ने से पहले का जो सबसे बड़ा जो है प्री हिस्ट्रिक जो ईरा है, यानी कि जहाँ वो ईरा जिसमें जिसका इतिहास नहीं मिलता है, उस ईरा में सबसे बड़ा इन्वेंशन क्या था? आर्ट ऑफ राइटिंग, यानी लिखने की कला। लोग जो है लिखने लगे। Was indeed a prerequisite of history, जो वास्तव में, इंडीड का मतलब क्या होता है, वास्तव में यानी कि सचमुच इतिहास का आधार था। प्री रिक्विजिट यानी कि इतिहास का आधार था। अगर आप लिख ही पढ़ नहीं सकते तो अपने इतिहास को कैसे आप लोगों तक पहुंचा सकते हैं। Writing like speech develop gradually, लेखन जैसे कि भाषा धीरे धीरे वजूद में यानी कि अस्तित्व में आया। And in the form of picture design to convey a message it was probably as long as speech, और चित्र द्वारा अपनी बात को संचार करने यानी लोगों तक पहुंचाने की जो कला है उतनी ही पुरानी है जितनी भाषा है। समझ में आ गया?
आगे चलते हैं। But from the picture to syllable writing and hence to the alphabet was a very slow evolution. लेकिन चित्र लेखन से चिन्ह लेखन और फिर वहाँ से जो है वर्ण लेखन जिसकी विकास बड़ी धीमी थी। पहले लोग क्या करते थे, चित्र बना बनाकर अपनी जो है बात को लोगों तक पहुंचाते थे। उसके बाद फिर उसके बाद चिन्ह का प्रयोग करने लगे और उसके बाद जो है फिर अल्फ़ाबेट, जैसे आप हिंदी का वर्णमाला होता है अ से लेकर ज्ञा तक, इंग्लिश का होता है ए से लेकर जेड तक, तो फिर उस पर आने में बहुत समय लगा, बहुत धीरे धीरे हुआ। In China the last step was never taken. चीन में अंतिम चरण यानी वर्ण लेखन को अभी तक नहीं अपनाया गया। यानी कि चाइना के अंदर क्या होता है कि हर चीज़ का एक सिंबल होता है। चाइनीज़ भाषा जो होती है वो इंडिया, मतलब जैसे हिंदी होता है कि अ से ज्ञा तक हम लोग लिखते हैं, ऐसा नहीं होता है। वहाँ पे क्या होता है, चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। लेकिन हिंदी के अंदर क्या होता है, सिलेबल राइटिंग, मतलब कि जो अल्फ़ाबेट होता है उससे जो है लिखा जाता है। तो अभी तक जो चाइना के अंदर सिंबल का ही इस्तेमाल होता है, इसलिए लेखक जो है तंज कसते हुए कहते हैं कि चाइना के अंदर जो है लास्ट स्टेप जो कि अल्फ़ाबेट में लिखने की जो प्रथा है उसको अभी तक नहीं अपनाया गया है। समझ में आ गया? तो इस तरह से पैराग्राफ नंबर इलेवन से लेकर पैराग्राफ नंबर थर्टीन तक का हमने लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट किया, इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching Coherent English.